अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं Sadaf Rafi और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़िश्ता रोज़ मैंने बहुत ही हौलनाक किस्म की चंद वीडियोस देखी जो Nashtar Hospital Multan की थी। उसकी छत पर, उस हॉस्पिटल की छत पर लातादाद लाशें थीं, अनगिनत लाशें थीं, जो शायद सैकड़ों में हों। और उन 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 लाशों के लिए जो जवाज़ डॉक्टर्स की तरफ से आए, वहाँ के अमले की तरफ से आए, चलें मान लेते हैं, एक्सेप्टेबल हैं कि जी आपने एम जो M B B S doctors बनते हैं, आप लोग जानते ही होंगे कि उनको एक्सपेरिमेंट करने के लिए स्केलेटन की ज़रूरत होती है, कुछ ऑर्गन्स की ज़रूरत होती है। ज़ाहिर है वो इंसानी बॉडी पे ही तजर्बात अपने करके ही वो डॉक्टर्स बनते हैं। चलें मान लिया, कितने डॉक्टर्स बन रहे होंगे? पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार। और एक ग्रुप एक लाश पे एक्सपेरिमेंट करता है, ठीक है। एक स्केलेटन पूरी क्लास के लिए या एक ग्रुप के लिए काफ़ी होता है। और चलें मान लिया आप किसी फ़्रेश लाश के ऊपर आप उसके ऑर्गन्स को एग्ज़ामिन कर रहे थे या व्हाटएवर आपकी जो भी पढ़ाई है उस स्टडी के लिए आप लोग जो यूज़ करते, चलें मान लिया कि, लेकिन वो फ़्रेश लाश जो चंद घंटों पहले इस दुनिया से गई होती है और वो लावारिस होती है, उसके आगे पीछे कोई नहीं होता, तो उस लाश को या तो प्रिज़र्व किया जाता है, उसको सर्द खाने में रखा जाता है, कम अज़ कम उसे स्ट्रेचर फ़राहम किया जाता है, उसे ठंडी जगह पे रखा जाता है, ठीक है। मेरा सवाल सिर्फ़ इतना सा है कि वो अनगिनत लाशें उस धूप में, उस खुले आसमान तले उनकी बेहुरमती क्यों हो रही थी? हॉस्पिटल के अहाते के अंदर उसकी इतनी बेहुरमती क्यों हो रही थी? बस मुझे इस बात का जवाब चाहिए कि यानी कि हम जीते जी तो यहाँ पे महफूज नहीं हैं, अब हम इस बात का यकीन कर लें कि मरने के बाद भी हम यहाँ पे महफूज नहीं हैं। और ज़रा सा सोचिए, अब आ, आप ज़रा सा अपने आप को उस जगह पे रख के देखिए कि मरने के बाद तो इंसान दुनिया से बिल्कुल लाताल्लुक़ हो जाता है, उसे नहीं पता होता उसके साथ क्या हो रहा है, लेकिन करने वाले लोग जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। और कल को हमने भी इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाना है और अपनी आखिरत संवारने की तरफ हम नहीं सोचते, बेहिसी की तरफ आ गए हैं और इंतहाई बेहिसी का जो एक आखिरी लेवल है हम वहाँ तक पहुँच चुके हैं कि हमें लाशें लाशें नहीं लगती, इंसानी लाशें थीं वो। इंसान तो अगर रास्ते में चलते हुए अगर हमें जानवरों की लाशें दिख जाएं तो हम उस पर भी ज़रा सा अफसोस का इजहार दिल में कर लेते हैं।
ये तो इंसानी लाशें थीं और अंबार की सूरत में थी। इतनी बेहुरमती, इतनी बेहुरमती, अगर उनका कोई नहीं था, कोई वाली वारिस नहीं था, तो इस तरह से उनको छत पे फेंक देना चाहिए था क्या? और एक और चीज़ उनके सामने से आई कि जी हमने तो कॉल की थी ईदी साहब को, छीपा साहब को, लेकिन उन लोगों ने कहा कि हमारे पास जगह नहीं है और इतनी लाशें हम दफना नहीं सकते एट अ टाइम। तो फैसल साहब का भी आज बयान एक सामने आ चुका है। उन्होंने ये कहा कि इस साल में पैंतीस लाशें जो हैं Nashtar Hospital Multan से हम लोग ले चुके हैं और बाकायदा हमने कहा भी उनसे कॉल करके कि अगर और भी है तो आप हमें भेज सकते हैं और हमारे पास बहुत जगह है। बहरहाल कौन सच्चा कौन झूठा क्या, लेकिन ये कि इंसानी लाशों की इस तरह से बेहुरमती नहीं होनी चाहिए थी। कल को हमारे साथ क्या होगा, हमें थोड़ा सा इस बारे में भी सोचना चाहिए कि अगर हमारे हाथों कोई दूसरे इंसान की लाश तक महफूज नहीं है तो हम जब इस कंडीशन में आएंगे मरने के बाद तो क्या आपको लगता है कि हम महफूज होंगे? बड़ी हौलनाक किस्म की ये बातें हैं जिनको डाइजेस्ट करना ही मुश्किल है। ये डाइजेस्ट होती ही नहीं है कि बाहर मुल्कों के अगर हम ज़रा सा सोच लें कि वहाँ इंसान तो है सिक्योर, लेकिन मरने के बाद भी वो इस तरह से बेहुरमती का शिकार नहीं होते। अगर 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 किसी और ने एग्ज़ामिन करना था, अगर स्टूडेंट्स ने पढ़ना था, उन बच्चों पे उन बच्चों को उन लाशों पर स्टडी करनी थी, तो कम अज़ कम उन्हें स्ट्रेचर तो फ़राहम करते, मेडिसिन से प्रिजर्व तो करते, उसको ठंडी जगह पे रखते, सर्द खाने में रखते, कुछ तो करते खुदारा। उनको खुले आसमान तले कीड़े मकोड़े उनके गोश्त को खाने के लिए उनको ऐसे कैसे छोड़ दिया खुले आसमान तले? मतलब इस बात को हज़म करना ही कितना मुश्किल है। और क्या जवाज़ है आप लोगों के पास? कोई कोई लॉजिकल जवाज़ है आपके पास? हमने आज तक नहीं देखा कि उन्हें सुखा रहे हैं। एक जवाज़ कहीं से मैंने आ, सुना कि वो उस उन लाशों को सुखाया जा रहा था धूप में, और ताकि जो है उनकी स्किन और गोश्त जो है वो गल सड़ जाए, और फिर उसको जो है ना हम एसिड से और केमिकल से साफ़ करें और स्केलेटन हासिल कर लें। लेकिन ये जवाज़ हमें मुतमईन करने के लिए काफ़ी नहीं है। हम ख़ुद को यहाँ पे सिक्योर महसूस कर नहीं सकते इस माशरे में। बहरहाल अल्लाह पाक उन लोगों के लवाहिकीन, अल्लाह करे कोई तो सामने आए, तलाश गुमशुदगी की कहीं एफ़ आई आर हुई होगी, कहीं तो कुछ होगा, कोई इन्वेस्टिगेट करे, कोई इन्वेस्टिगेशन टीम होनी चाहिए, इसको इस पे आवाज़ उठानी चाहिए। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि अगर कोई आवाज़ उठाता भी है तो आवाज़ सुन सुनने वाला नहीं है, कोई कोई सामने से आवाज़ सुनने वाला नहीं है। वो एड़ियाँ रगड़ रगड़ के बोलने वाला भी चला जाता है दुनिया से। कर दीजिए। इसके अलावा छत पर लाशें पहुंचाने का काम तो निचले तबके के जो वर्कर्स होंगे, उन्होंने बेशक किया होगा। लेकिन वो अफसरान की ईमा के बग़ैर, उनकी इजाज़त के बग़ैर ये काम सर अंजाम नहीं दे सकते। एक और चीज़ भी सामने आई कि उनसे जब पूछा गया कि इतनी लाशों का आप लोग क्या करते हैं तो उन लोगों ने ये कहा कि जो हमारे डॉक्टर्स एमबीबीएस डॉक्टर्स बन रहे होते हैं, उनको स्केलेटन की ज़रूरत होती है। तो इन लाशों को ऊपर सुखा कर और फिर केमिकल्स से, के ज़रिए इनकी स्किन और गोश्त वगैरह साफ़ कर कर वो स्केलेटन हासिल किया जाता है और एमबीबीएस डॉक्टर्स फिर उसके ऊपर अपना रिसर्च वर्क करते हैं। लेकिन ये बेबुनियाद सी बात है। दुनिया भर में स्केलेटन इजाज़त से ही लिए जाते हैं। बेशक लवारिस लाशों पर इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स होते आए हैं और होते होंगे, लेकिन एक दो या चंद होती होंगी और उनको बाकायदा प्रिज़र्व करके रखा जाता होगा। अगर किसी और मुल्क में या किसी और शहर में यही इन्होंने जवाज़ पेश किया हो और बताया हो कि भाई M B B S doctors के लिए हम लोगों ने ये लावारिस लाशें रखी हैं और इन पे हमने कुछ एक्सपेरिमेंट करने हैं, उनके स्केलेटन को हासिल करना है, फ़लाना फ़लाना जो उनके मुताबिक था। तो वो इस तरह लाशों की बेहुरमती नहीं करते, लाश के ऊपर लाश नहीं रखते जिनको कीड़े खा रहे होते, वो सड़ी गली हुई लाशें थी जिनके लिबास पर वही कपड़े थे जिस हालत में वो बेचारे लोग दुनिया दुनिया फ़ानी से कूच कर गए होंगे, किसी हादसे का शिकार हो गए होंगे, कोई किसी का मर्डर हो गया होगा या कोई बीमारी की वजह से चला गया होगा। वट जो भी मसले मसाइल होंगे वो तो जब तहकीक होगी तभी बातें सामने आएंगी। लेकिन जो तकलीफ़ दे मनाजिर थे वो ये नहीं थे कि लाशें वहाँ पे मौजूद थी हॉस्पिटल में, बल्कि तकलीफ़ दे मनाजिर ये थे कि उन्हें छतों पे क्यों रखा गया था, वो छतों पे क्या कर रही थी पाँच सौ लाशें, और इतने बुरे हाल में क्यों उनको रखा गया था कि लाशों की बेहुरमती इतनी बुरी तरीके से हम महफूज हाथों में किसी लिहाज से नहीं है। बहरहाल बहुत तकलीफ़ दे थी वो वीडियो मैं यहाँ पे शेयर नहीं कर सकती और कमज़ोर दिल हज़रात तो वो देख भी नहीं सकते। आ, मैंने किस तरीके से वो देखी, बल्कि गुज़िश्ता दिनों एक बच्चों की भी वीडियो इसी तरह बहुत सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे आई थी न्यूज़ ग्रुप्स में, और बच्चे अगवा हो रहे हैं, फ़लाना है और इस तरह की चीज़ें हैं। अब कल जो एक बयान मैंने किसी से सुना है, हमारे आ, किसी यूट्यूबर ने ही शायद ये कहा कि उसमें बच्चों की लाशें नहीं हैं, वो टीनेजर्स हैं, यंग जवान हैं और उसमें बूढ़े बुज़ुर्ग हैं और चंद ख़वातीन हैं। तो लेकिन उनके आगे पीछे तो कोई होगा, उनकी फैमिली होगी और उनकी यकीनन गुमशुदगी की एफ़आईआर भी होंगी। अगर वो किसी हादसे का शिकार हुए हैं तो उन, उस हादसे की जगह पर भी एफ़आईआर हुई होगी, कोई सीसीटीवी फुटेज आई होगी, तलाश गुमशुदगी के लिए कुछ होगा, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। इस तरह नहीं हो सकता कि कोई एक लाश नहीं थी वहाँ, पूरे अंबार थे। वो एक हौलनाक मंज़र था। अगर वो वीडियो में इतना खौफनाक तरीन वो मंज़र पेश कर रही थी वो वीडियो, तो अगर जिसने अपनी आँखों से देखा हो। और बहरहाल मेरे, मेरी तो इस पर बिल्कुल आ, मैं चाहूँगी कि इस पर भरपूर किस्म की एक इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दी जाए और इन्वेस्टिगेट किया जाए कि आखिर उन लाशों की बेहुरमती क्यों हो रही थी। ठीक है, अगर आप लोगों ने एक्सपेरिमेंट करना था, वो लावारिस लाशें थीं, तो उनको प्रिजर्व करके क्यों नहीं रखा, उन्हें सर्द खाने में क्यों नहीं रखा, कम अज़ कम उन्हें स्ट्रेचर ही फ़राहम कर दिया जाता। उनकी इस तरह से बेहुरमती की ज़मीन पे फेंका हुआ था, जैसे कोई जानवर सड़क पे किनारे मरा हुआ हमें दिखता है अक्सर, कि उस तरह मतलब इंसान की कोई वक़्त नहीं है, कोई हैसियत नहीं है। माना कि वो लावारिस थे, लेकिन आपकी तरह और हमारी तरह वो इंसान थे, कम अज़ कम हम उनकी हुर्मत तो रखते। बहरहाल बहुत तकलीफ़ के साथ आ, मुझे ये वीडियो आज के लिए बनानी पड़ी। मैं कोई सख्त बात और सख्त अल्फाज कहना नहीं चाहती। मैं भरपूर मज़म्मत करती हूँ कि उन लाशों को कम अज़ कम बेहुरमती से बचाना चाहिए था। अभी भी वक्त है, अभी भी इतने ये बात डिस्क्लोज़ होने के बावजूद भी दो से तीन दिन गुज़र चुके हैं, लेकिन वो लाशें अब तक वहाँ मौजूद हैं। तो ये बहुत तकलीफ़ देह बात है कि अभी तक उनके लिए कुछ नहीं किया जा रहा। कम अज़ कम खुदारा उसे वहाँ से उठाइए, उनको या तो ज़मीन सुपुर्द करें या तो लवाहिकीन के हवाले करें, उनकी शनाख्त की कोशिश करें, उनका कोई डाटा होगा, कुछ ना कुछ तो होगा, उनका डीएनए लिया जाए, लेकिन बहरहाल उसको छत से तो कम अज़ कम इस तरह से बेहुरमती ना हो लाशों की। बस मेरी इस बात पे मज़म्मत है। बाकी अल्लाह पाक बेहतर जानते हैं कि क्योंकि मैंने जो वीडियो देखी उसमें बाकायदा एक होल हुआ हुआ था और पोस्टमार्टम शायद किया होगा या बॉडी ऑर्गन्स गायब होंगे, वल्लाहु आलम। अब ये तो रिपोर्ट आएगी, फॉरेंसिक होगी, उसकी जांच होगी, इन्वेस्टिगेशन टीम क्या कहती है, वो रिपोर्ट्स आएंगी तो उसकी रोशनी में क्या अवामिल सामने आते हैं वो ज़रूर फिर आप लोगों से मैं डिस्कस करूँगी। लेकिन अब तक के लिए जो वीडियो मैंने देखी है वो बिल्कुल दिलखराश मनाज़िर थे, वो हौलनाक मनाज़िर मैं मतलब कि बयान नहीं कर सकती कि मैंने अपनी मैंने चंद मिनट तक तो ये सोचा कि मैंने आखिर देख क्या लिया है, मुझे अपनी आँखों पे यकीन नहीं आ रहा था। तो बस खुदारा मुस्लिम मुल्क में रहते हुए और मुसलमान की लाशों के साथ इस तरह बेहुरमती होते हुए। और आप ये देखें कि एक वो होता है कि हमारे में तो मरने के बाद औरत पे भी सुतर तीन तरह के होते हैं कि एक सुतर ज़्यादा ही होता है कि नामहरम उसको ना देखे। वो लाशें तो इस तरह फिकी हुई थी, ज़ाहिर है वो अपने आपे में ही नहीं थी, ज़ाहिर है वो मर चुकी हैं, लेकिन कम अज़ कम जो उसको वहाँ तरतीब से रख रहे थे वो ख़वातीन की अलहदा कर देते, मर्दों की अलहदा कर देते, लेकिन एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक अंबार था और ये बहुत तकलीफ़ देह मंज़र था। मैंने ख़ातून की भी वहाँ पे देखी, वो बेचारी बहुत बुरे हाल में थी और पता नहीं कितनी तो लाशें समझ ही नहीं आ रही थी कि मर्द की थी कि औरतों की थी। तो बहरहाल अपनी हमने भी इस मरहले से गुज़रना है। अब वो लाशें तो आप लोगों के हवाले हो गई, सिर्फ़ इतना सा सोचिएगा कल को आप जब लाश बनेंगे या हम जब लाश के बनेंगे और इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाएंगे तो हमारे साथ क्या होगा, हमारी लाश के साथ क्या होगा? क्या ऐसा ही मंज़र होगा या इससे भी दर्दनाक और हौलनाक होगा? तो अपने आप को उस जगह रख कर ज़रा सा सोचिएगा कि क्या उन लाशों की बेहुरमती नहीं हुई, क्या होनी चाहिए थी, या इससे अगर आपके पास कोई और ऑप्शन था तो इससे बेहतर ऑप्शन अपनाया जा सकता था। उनको कम अज़ कम सर्द खाना फ़राहम करते, उन लाशों को कहीं ठंडी जगह पे रखते। अगर नहीं था तो केमिकल्स हैं आजकल, उसको प्रिजर्व करने के लिए बहुत कुछ है। अगर आप डॉक्टर बन रहे हैं तो आपको आपको तमाम टेक्नोलॉजी भी पता होगी, लेकिन उसके बावजूद वो छत पर क्या कर रही थी, इसका सवाल का जवाब प्लीज़ अभी तक किसी की तरफ से नहीं आया है। बहुत अफसोस के साथ अब मैं आज की वीडियो का अख्ताम करती हूँ और उम्मीद करूँगी कि ऐसी चीज़ें देखने में हमें कम से कम मिलें। हमारे माशरे में इतनी बहरा रवी है, इतनी बेहुरमती, किसी की इज़्ज़त नहीं, हमें मज़हब का ख़याल नहीं, हमें किसी चीज़ का ख़याल नहीं है, हम इतने बेहिस क्यों हो गए हैं? इस बात का मेरे पास भी जवाब नहीं है। हम क्या सुधारना चाहते हैं और किस तरफ निकलते जाते हैं, हमें सही सिमत का तअय्युन करना ही अब मुश्किल हो गया है कि क्या आया हम जो कर रहे हैं वो सही है, और अगर जो हम देख रहे हैं वो सही नहीं है और उस पर हम आवाज़ उठा रहे हैं तो उस आवाज़ को सुनने वाला कोई क्यों नहीं है। पहले होता था अगर कोई आवाज़ उठाता था तो सुनने वाला भी कोई होता था, उस पर कोई इकदाम होता था। अब तो एक कान से सुनते हैं, दूसरे कान से निकाल देते हैं। सियासत में क्या कुछ नहीं हो रहा, इतनी ऑडियोज़ लीक हुई, वही सब कुछ चल रहा है, इधर से बोल रहे हैं, उधर से सुन के निकाल रहे हैं, कोई एक्शन नहीं लिया जाता, कुछ नहीं लिया जाता, सबूत दे दिए जाते हैं, बेगुनाही ज़ाहिर हो जाती है तमाम सबूतों के साथ, इंसाफ एड़ियाँ ही रगड़ता रह जाता है। वो इंसान जिसको इंसाफ की ज़रूरत होती है वो यहाँ से एड़ियाँ रगड़ रगड़ के दुनिया फ़ानी से कूच कर जाता है, लेकिन वो आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं रहा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी मज़ीद हौसला अफजाई हो सके। तब तक के लिए Sadaf Rafi को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह किसी नई वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।